हेलो प्रेग्नेंट मॉम्स, आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आपको प्रेगनेंसी में झाड़ू पोंछा लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए। तो शुरू करते हैं अपना वीडियो। नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ मैं आपका अपने चैनल helping Housewife में। सबसे पहले कमेंट में जाकर जय माता दी ज़रूर लिखिए, जिससे माता रानी की कृपा आपके ऊपर और आपके baby के ऊपर हमेशा बरसती रहे। मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो आपको ज़रा सी भी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। बात करते हैं झाड़ू पोंछे के बारे में, तो प्रेगनेंसी में झाड़ू पोंछा करना चाहिए या नहीं, ये प्रेगनेंसी में उस लेडी की कंडीशन पर निर्भर करता है। वैसे तो पुराने टाइम की लेडीज़ ये कहती आती थी, हमेशा ही यही कहा जाता था पुराने ज़माने में कि झाड़ू पोंछा करना एक नॉर्मल काम है जिसे आप प्रेगनेंसी में भी कर सकती हैं। लेकिन अगर आपको डॉक्टर ने ख़ास तौर पर मना किया है तो ऐसे में आपको ये काम नहीं करने चाहिए। प्रेगनेंसी में झाड़ू लगाना फ़ायदेमंद भी होता है। अगर किसी का baby गर्भ में उल्टा है तो रोज़ झुक के झाड़ू लगाने से नॉर्मल पोजीशन में आने के चांस बढ़ जाते हैं। लेकिन फिर भी अगर आपको ये काम, लेकिन फिर भी आपको ये काम ध्यान से करने चाहिए, क्योंकि प्रेगनेंसी में गुरुत्वाकर्षण बद-, बल बदलने के कारण संतुलन खोकर गिरने का डर रहता है। और पुराने टाइम की लेडीज़ जो होती थी वो ये भी कहती थी कि आखिरी समय में, प्रेगनेंसी के आखिरी समय में, नौवें महीने में जब आपकी डिलीवरी डेट नज़दीक आने वाली हो तो उस समय पोंछा लगाने से baby का नॉर्मल होना बहुत ही आसान हो जाता है, नॉर्मल डिलीवरी बहुत ही आसानी से हो जाती है और ऑपरेशन के चांस नहीं रहते हैं। लेकिन आज के समय में जब काफ़ी लोग डॉक्टर्स के ऊपर ज़्यादा निर्भर रहने लगे हैं तो हम, हमें भी डर लगता है कि हमारे साथ कोई दुर्घटना ना हो जाए, इसलिए हम भी डॉक्टर्स पर निर्भर रहते हैं। तो ऐसे में अगर डॉक्टर्स आपको बेड रेस्ट बता देते हैं या बहुत सारी प्रेगनेंसी में कंडीशंस हो जाती हैं तो उसकी वजह से आपको झाड़ू पोंछा नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि यह एक रिस्क वाला काम हो जाता है और हमें अपने baby के लिए कोई भी रिस्क नहीं लेना चाहिए। आशा करती हूँ मेरी ये वीडियो आपको ज़रा सी भी हेल्पफुल लगी है या ज़रा सी भी आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, thanks for watching.